अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का welcome है Sargodha university official YouTube channel के ऊपर, जहां पे आपके साथ sargodha university की तमाम अपडेट शेयर की जाती हैं। जैसा कि आप लोगों को बताया गया था कि इंशाल्लाह आप लोगों को कंप्यूटर के रिलेटेड भी आप लोगों को गाइड किया जाएगा। तो इस वीडियो में आप लोगों के साथ कंप्यूटर की जो पार्ट 1 है, इसके बाद जो वीडियो आएगी वो पार्ट 2 पे आएगी, लेकिन इस वीडियो में हम पार्ट 1 की कंप्यूटर की कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आप लोगों को मैं बताऊंगा, जिससे आप लोग जो है वो पेपर, उम्मीद है कि आप लोगों का इंशाल्लाह जो पेपर है वो अच्छा हो जाएगा। बेसिकली अगर देखा जाए तो आप लोगों की दो बुक्स होती हैं, एक है इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और दूसरा है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। और जो इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है ये आपके सिलेबस में से ही पेपर आता है, और जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग है वो आपने जस्ट अपने कंसेप्ट क्लियर करने होते हैं। पेपर जो है वो अनसीन आता है, यानी कि उन्होंने अपनी तरफ से आप लोगों को प्रोग्राम्स दिए जाते हैं, ठीक है। तो टोटल 100 मार्क्स के होते हैं, 70 मार्क्स का आपका थ्योरी का पेपर और 30 मार्क्स आप लोगों के प्रैक्टिकल के होते हैं। अगर बात करें हम इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, तो इसके अंदर आप लोगों से जो है वो छोटी छोटी चीज़ें पूछी जाती हैं। अगर इसमें देखा जाए तो इतना कोई मुश्किल चीज़ है नहीं, आप लोगों ने बस कंप्यूटर सिस्टम जो कंप्यूटर होता है उसके मुतल्लिक देखना होता है कि कंप्यूटर की टाइप्स कौन सी होती हैं, ठीक है, उसको यूज़ कैसे, इंपॉर्टेंस कैसे है, उसकी फ्यूचर नीड क्या है, बस ये चीज़ें आप लोगों ने करनी होती है। उसके बाद कंप्यूटर की कुछ टाइप्स होती हैं, जैसे पर्सनल कंप्यूटर हो गया, वर्क स्टेशन, डेस्कटॉप, ये आप लोगों ने देखना होता है। उसके बाद आप लोगों ने जो चीज़ करनी होती है वो करनी होती है डाटा और इन्फॉर्मेशन क्या होता है, ठीक है। उसके बाद CPU जो है ना उसके ऊपर आपने डिटेल कर लेनी है, ठीक है। और अगर देखा जाए ना इसी में से आप लोगों का जो पेपर है वो आ जाता है। ये जो आपको स्क्रीन पर सिलेबस नज़र आ रहा है ना, इसी में से ही आप लोगों का पेपर आता है। ये आपने ज़रा सा बस इसके हिंट ले लेना। यहाँ पे आपको साथ क्लियरली बात बता दूँ कि मोस्टली स्टूडेंट के माइंड में होता है कि पेपर में जो है ना हमारा जो बुक के अंदर लिखा हुआ है ना वही सेम लाइन्स हम लिखें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप सेल्फ राइटिंग करें, आप लोग जो है वो आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, बाकी कुछ मैटर नहीं करता, क्योंकि जब पेपर आपका चेक होता है तो उसके सामने आपकी जो बुक होती है वो नहीं रखी जाती, कंसेप्ट देखा जाता है कि आपका कंसेप्ट उस चीज़ के मुतल्लिक कितना क्लियर है। उसके बाद आप लोगों का जो इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है वो मोनीटर की टाइप्स क्या होती हैं, प्रिंटर क्या होता है, ठीक है, प्रिंटर और इसकी टाइप्स, ये चीज़ इंपॉर्टेंट आ जाती है। उसके बाद आप लोगों को जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होते हैं वो डाटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग से कुछ आ जाती हैं, लैन वैन मैन पैन, ठीक है। उसके बाद नेटवर्क टोपोलॉजी, इसमें से लॉन्ग आपको आ जाता है, ठीक है। बस ये चीज़ें जो है ना मेनली आप लोगों ने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बस यही आप लोग कर लें तो आप लोगों का जो IT का जो है ना ये पेपर ही, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ये वाला पोर्शन आप लोगों का हल हो जाता है, ठीक है। ये जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं बस इसमें यही चीज़ें आप लोगों की करने वाली होती हैं, बाकी इतना जो है वो आप लोगों ने गहराई में नहीं जाना, बस आपने यही चीज़ें करनी होती हैं, ठीक है। रैम क्या होता है, रोम क्या होता है, कंट्रोल यूनिट क्या होता है, अर्थमेटिक यूनिट क्या होता है, ठीक है, कुछ मेमोरीज क्या होती हैं, बस ये चीज़ें आप लोग कर लो तो आपका पेपर जो है वो इससे बड़ी आसानी के साथ क्लियर हो जाएगा।
ठीक है। तो guess paper इसलिए नहीं आप लोगों को बताए जाते क्योंकि guess paper जो है वो स्टूडेंट कहते हैं थोड़े से सवाल हो, लेकिन ये जो पेपर है ये पेपर आता ही ऐसे है, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों को जैसे जैसे मैंने चीज़ें बताई हैं ना, आपने बस वो वाली करनी है। इसमें से इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आप लोगों का इंशाल्लाह पेपर अच्छा हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा गहराई में नहीं, आप लोगों ने ये जो है वो एक दिन से पहले आप लोग मुकम्मल तैयारी इसकी कर सकते हो। बस कंसेप्ट उठाने आपने कि कंसेप्ट आप लोगों के पिक हो जाए। अब आते हैं दूसरा जो पोर्शन है आपका 35 मार्क्स का, यानी कि 35 का इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और 35 मार्क्स का होता है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। और इसमें ना आपने जस्ट आप लोगों को प्रोग्राम जो होते हैं ना वो आपको बनाने आने चाहिए। बाद में एक तो डेफिनेशन आ जाती है बस, और इसमें कुछ भी नहीं, यानी कि इसको आपने अगर करना है तो इसमें फंक्शन क्या होते हैं, ठीक है, उसके बाद कांस्टेंट वेरिएबल्स क्या होते हैं, बस आपने ये जो चीज़ें हैं ना इसका आपने कंसेप्ट लेना है, ठीक है, आप लोगों ने रट्टे नहीं लगाने। और उसके बाद लूप्स क्या होते हैं, if else if की जो कंडीशंस होती हैं वो क्या होती हैं, बस आपने ये चीज़ें करके फिर आपने कुछ प्रोग्राम जो होते हैं ना पास्ट पेपर्स वाले वो आपने प्रैक्टिस के तौर पर कर लेने हैं। और आप लोगों का ये वाला भी जो 35 का पेपर है, 35 मार्क्स का, इंशाल्लाह ये भी हो जाएगा, ठीक है। ये बेसिकली आप जितना मर्जी रट्टा लगा लो, आप लोगों को जो पेपर आता है वो कंसेप्चुअल बेस्ड आता है, बुक से नहीं आता। ये जो प्रोग्रामिंग वाला है, आपको प्रोग्राम बनाने के लिए बोला जाता है तो वो आपको कहीं भी फिक्स नहीं है कि वो कहीं से भी आ सकता है, पेपर सेट हो जाए वो कहीं से भी उठा के दे सकता है। तो इसका आपने जस्ट ये जो है ना कुछ कंसेप्ट उठाने हैं प्रोग्रामिंग के, आप लोगों को प्रोग्राम बनाना आता हो, ठीक है, बस ये चीज़ नहीं है। बाकी इसमें अगर कोई एक दो डेफिनेशन है हो सकता है कि आ सकती है, जैसे वेरिएबल क्या होते हैं, डाटा टाइप्स क्या होती है, ठीक है, यही बस चीज़ है। इसके अलावा और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। बस ये आपका पार्ट 1 का होता है। तो आपने बस मेन मेन जो चीज़ें हैं बस वो आप लोगों ने करनी है। इसके अलावा आपने ज़्यादा गहराई में नहीं जाना, बस कंसेप्ट उठाओ और इसको जो वो आप लोगों ने सेल्फ राइटिंग में करना। और जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग है इसका तो है ही कंसेप्ट सारा, क्योंकि ये आप लोगों को फिक्स नहीं है कि आपका कहाँ से आए। आपको प्रोग्राम दिया जाएगा, कहीं से भी आप लोगों को प्रोग्राम पेपर में इंक्लूड कर दिया जाएगा और वो आप लोगों ने तभी सोल्व कर पाओगे जब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, जब आपको if else आते होंगे, लूप लगाने आते होंगे, तो फिर ही आप लोगों का जो पेपर है वो अच्छा होगा। इसका अगर आप लोगों को मैं 100 भी आप लोगों को बता दूं कि ये प्रोग्राम कर लें तो ये भी फाइनल नहीं होते, ठीक है। तो ये आप लोगों को कंसेप्चुअल बेस्ड ही पेपर आता है, तो इसलिए आप लोग मेहनत करें। जैसे जैसे मैंने आप लोगों को मेन मेन चीज़ें बताई हैं, ऐसे ऐसे मेन मेन चीज़ें उठाएँ, वो तैयार करें और आप लोगों का पेपर इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा। दुआ में लाजमी याद रखिएगा। sargodha university official channel को लाजमी सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।